दोस्तों नमस्कार, इक्कीस बैंकों में आधार dbt Link होना शुरू हो गया है सिर्फ मोबाइल नंबर से। अब आपको कहीं बैंक या ब्रांच जाने की जरूरत नहीं है। अब आप घर बैठे एक मोबाइल के जरिए में आप अपने बैंक में आधार NPCI DBT को लिंक कर सकते हैं। इसके लिए आपको अपने फ़ोन के गूगल क्रोम को ओपन कर लेना है और यहाँ पे आपको टाइप कर देना है NPCI। टाइप करने के बाद आप इसे सर्च कर देंगे, जो आपका पहला वेबसाइट खुलेगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं NPCI का। तो इस वाले वेबसाइट पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद NPCI का होम पेज खुल जाएगा कुछ इस तरह से। तो इस पेज को क्या करेंगे, स्क्रॉल अप कर देना है। स्क्रॉल अप करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा कंज्यूमर का। कंज्यूमर के बगल में एक प्लस का ऑप्शन है, इस प्लस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिखेगा भारत आधार सीडिंग, तो इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। सबसे पहले आप अपने बैंक अकाउंट में आधार NPCI DBT को लिंक करने के लिए आप यहाँ पे आधार नंबर को यहाँ पे टाइप कर देंगे। इस पेज को थोड़ा सा स्क्रॉल अप कर देते हैं ताकि आपको समझने में आसान हो सके। तो यहाँ पे देख सकते हैं रिक्वेस्ट फॉर आधार, तो यहाँ पे आप सीडिंग भी कर सकते हैं, डी सीडिंग भी कर सकते हैं। और सीडिंग और डी सीडिंग का क्या मतलब है, सीडिंग वाले ऑप्शन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आप अपने बैंक में आधार NPCI DBT को लिंक कर पाएंगे। वही डी सीडिंग वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करते हैं तो आप अपने बैंक में जो है आधार NPCI DBT link है उसको आप हटा सकते हैं। तो मैं यहाँ पे सीडिंग करना चाहता हूँ, अपने बैंक में आधार NPCI DBT को लिंक करना चाहता हूँ, तो सीडिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे इस पेज को थोड़ा सा स्क्रॉल अप कर देते हैं। तो यहाँ पे सिलेक्ट योर बैंक, तो आपका किस बैंक में अकाउंट है, किस बैंक में आपका खाता है, वो बैंक यहाँ पे क्लिक करके सिलेक्ट करेंगे। तो चलिए यहाँ पे हम अपने बैंक को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूँ, टोटल यहाँ पे 21 बैंकों में आधार NPCI DBT को लिंक करना शुरू हो गया है। पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं, पहले 18 बैंक यहाँ पे था, लेकिन यहाँ पे 3 बैंक और यहाँ पे ऐड किए गए हैं। टोटल यहाँ पे 21 बैंक हो चुका है। तो यहाँ पे 21 बैंकों का नाम यहाँ पे शामिल किया गया है। तो यहाँ पे थोड़ा सा पेज स्क्रॉल अप करते जाते हैं, जैसे बैंक ऑफ बड़ौदा है, बैंक ऑफ इंडिया है, केनरा बैंक है, जैसे कि पंजाब नेशनल बैंक है। तो इस तरह से यहाँ पे बहुत सारे आपको बैंक मिल जाएंगे। तो आप यहाँ पे धीरे धीरे पढ़ भी सकते हैं। मैं आपको थोड़ा थोड़ा मैं आपको दिखा दे रहा हूँ इक्कीस बैंकों का नाम। तो इस तरह से आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। तो इनमें से जो भी आपका बैंक है उस बैंक को यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको सीडिंग टाइप पूछा जाता है दोस्तों। दोस्तों यहाँ पे तीन ऑप्शन दिए जाते हैं सीडिंग टाइप में। तो तीन ऑप्शन में आपको इनमें से कौन सा ऑप्शन सेलेक्ट करना है। तो जैसे ही आप फ्रेश सीडिंग वाले ऑप्शन पे आप सिलेक्ट करते हैं, इसका ये मतलब है दोस्तों आप कभी भी इससे पहले अपने बैंक में आधार NPCI DBT को लिंक नहीं किए थे, फर्स्ट टाइम आप यहाँ पे लिंक कर रहे हैं। तो यहाँ पे फ्रेश सीडिंग वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। अगर आप दूसरे वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करते हैं, movement with in the same bank with another account, जैसे कि आपका बैंक अकाउंट है बैंक ऑफ बड़ौदा में, उसी बैंक ऑफ बड़ौदा में आपका दो दो अकाउंट है, तो उस केस में आपको यहाँ पे दूसरे ऑप्शन पे आपको सिलेक्ट कर देना है।
इसके बाद दोस्तों यहाँ पे तीसरा जो ऑप्शन है दोस्तों, इस पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे movement from one bank to other bank है, तो यहाँ पे एक बैंक से दूसरे बैंक, जैसे कि आप बैंक ऑफ बड़ौदा में पहले आपका NPCI DBT link था या एसबीआई में पहले dbt link था, उसे आप चेंज करके किसी दूसरे बैंक में ऐड करना चाहते हैं, उस केस में तीसरे वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। फ्रेश सीडिंग करना है मुझे, मैं पहली बार कर रहा हूँ तो यहाँ पे हम क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे दोस्तों आपको अकाउंट नंबर टाइप कर देना है और यहाँ पे यही अकाउंट नंबर को कंफर्म करने के लिए यहाँ पे आपको फिर से दोबारा टाइप कर देना है। इसके बाद इस बॉक्स पे आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए हम इस बॉक्स पे क्लिक कर देते हैं। इस पेज को स्क्रॉल अप कर देना है। फिर से आपको इस बॉक्स पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों देख सकते हैं ये जो आपको कैप्चा दिख रहा है, इस कैप्चा को यहाँ पे आपको इंटर कर देना है और प्रोसीड वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जो भी आपके आधार नंबर में मोबाइल नंबर लिंक है उस पे ओटीपी आएगा, ओटीपी को इंटर करेंगे। 24 से 48 घंटे के अंदर में आपके बैंकों में NPCI के द्वारा आधार dbt link हो जाएगा। इसको आप चेक करने के लिए क्या करेंगे, इस एरो वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं एक ऑप्शन आपको मिलेगा चेक योर सर्विस स्टेटस, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो भी आपका रेफरेंस नंबर मिला है वो रेफरेंस नंबर यहाँ पे आपको टाइप कर देना है। ये कैप्चा को यहाँ पे इंटर करना है। चेक स्टेटस पे क्लिक कर देना है। आपको स्टेटस बता दिया जाएगा आपका लिंक हुआ है या नहीं हुआ है। अगर आपको मालूम करना है कि आपके बैंकों में NPCI DBT link है या नहीं है, वो कैसे करेंगे, तो यहाँ पे ये जो ईरो का ऑप्शन दिखा गया है तो इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे गेट आधार मैप्ड स्टेटस पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप आधार नंबर यहाँ पे आपको इंटर करना है, ये जो कैप्चा है यहाँ पे इंटर करना है। चेक स्टेटस पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। इसके बाद जो आपके आधार नंबर में मोबाइल नंबर रजिस्टर है उस पे ओटीपी आएगा, ओटीपी को यहाँ पे इंटर कर देंगे दोस्तों। इसके बाद सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद दोस्तों देख सकते हैं आपका आधार नंबर यहाँ पे दिखेगा और यहाँ पे मैपिंग स्टेटस दिखेगा इनेबल फॉर dbt. तो आपके बैंक में अगर इस तरह का दिखेगा इनेबल फॉर dbt तो समझ जाइए आपके बैंक में जो है आधार NPCI DBT link है। और यहाँ पे यस का भी ऑप्शन दिख जाएगा। जब आपका dbt link हुआ था, कब हुआ था, ये डेट भी यहाँ पे दिखाएगा। और यहाँ पे कौन से बैंक में आपका dbt link है वो यहाँ पे देख सकते हैं, बैंक का नाम है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। तो इस तरह से आप यहाँ पे दोस्तों चेक कर सकते हैं तो आपके बैंक अकाउंट में NPCI DBT link है या नहीं लिंक है, इस तरह से आप चेक भी कर सकते हैं। और यहाँ पे इस तरह से आप अपने बैंकों में आधार NPCI DBT को भी लिंक कर सकते हैं। आने वाले समय में दोस्तों और भी बैंकों को यहाँ पे ऐड किया जाएगा, उसका भी मैं आपको बता दूंगा अपडेट। इसके लिए आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना है और मेरे व्हाट्सअप चैनल को भी फॉलो कर लीजिए, वहाँ पे आपको सबसे पहले जानकारी मिल जाएगा।